नवस्कार आइडियो बुप में आपका शौगत है भारती राजविरस्था के इसंस में हम राश्ट्रिय मानव अधिकार आयोग यानी नैस्नल हुमन राइट कमिस्टन के बारे में जानेंगे तो चलिए सुरू करते हैं राश्ट्रिय मानव अधिकार आयोग की स्थापना मानव अधिकार आयोग एक संबधिक निकाय है यानी एक ऐसा निकाय जिसकी स्थापना संबीधान द्वारा नहीं की गई है इसका गठन संसद में पारित अधिनियम के अंतर गत हुआ था जिसका नाम था मानव अधिकार संदचन अधिनियम 1993 वर्ष 2006 में इस अधिनियम में संसोधन किया गया यह आयोग देश में मानव अधिकारों का प्रहरी है अर्थात संबिधान द्वारा अभिनिश्चित या अंतर राष्टिय संधियों से निर्मित या भारत में नियालय द्वारा अधिरूपित किये जाने वाले जीवन, स्व के प्रमुख उद्देश, उन संस्थागत व्यवस्था को मजबूत करना जिसके द्वारा मानव अधिकारों के मुद्दों का पूर्ण रूप से समधन किया जा सके, अधिकारों के अधिक्रमन को सरकार से स्वतंत रूप में इस तरह से देखना ताकि सरकार का ध्यान उसके द्वारा मानावधिकार के सरच्छन के प्रतिपधता पर केंद्रित किया जा सके इस दिसा में किये गए प्रयासों को पूर्ण वक्त ससक्त बनाना राष्टिय मानावधिकार आयोग की संदचना आयोग एक बहुत सदश्य संस्था है जिसमें एक अध्यच वाचार सदश्य होते हैं आयोग का अध्यच भारत का कोई सेवा निवरत मुख्यनायधिस होना चाहिए उच्च नियालय का काररत या सेवा निवरत मुख्यनायधिस होना चाहिए दो अन्य व्यक्तियों को माना अधिकार से संबंधित जानकारी अत्वा कारनुभव होना चाहिए इन पूर्ण कालिक सदस्यों के अधिरिक्त आयोग में चार अन्य पदेन सदस्य होते हैं जो राष्टी अल्वसंकक आयोग राष्टी अनसूजित जाती वा राष्टी अनसूजित जन जाती आयोग वा राष्टी महिला आयोग के अध्धच हो आयोक के अध्थच वसदस्यों के नियुकति राषटपती द्वारा प्रधान मंत्री के नेत्रत बेगटित 6 सदस्री समिति की छिफारिश पर होती है समिती में प्रधान मंत्री, लोक्षवा अध्धच, राजसभा के उपसभापती, संसत के दोनों सदनों के मुख, विपच्छी दल के नेता वा केंद्रिक ग्रह मंत्री होते हैं इसके दिरिक्त भारत के मुख नयधिस के सलाह पर उच्च तम नया लेके किसी नयधिस अत्वा, उच्च नया लेके किसी मुख नयधिस के नियुकी हो सकती है आयो के अधच वा सदस का कारिकाल पांच वर्स अथवा जब उनकी उम्न सत्तर वर्स हो जो भी पहले हो तब तक होता है अपने कारिकाल के पश्चात आयो के अधच वा सदस केंद्र सरकार अथवा राज सरकारों में किसी भी पत के योगे नहीं होते राश्ट पती अध्धच वा सदस्ट को उनके पत से किसी भी समय निव्न परिष्थितियों में हटा सकता है यदिवह दिवालिया हो जाए या यदिवह अपने कारिकाल के दौरान अपने कारिछेट से बाहर किसी प्रदत रोजगार में सनलिप्त होता है यदिवह मांसिक वा सारीरी कारणों से कारिकरने में असमर्ज हो यदिवह मांसिक रोप से असोस्त हो तथा सच्छम नियालय ऐसी घुष्णा करे यदिवह नियालय द्वारा किसी अपराद का दोसी वा सजाब प्राप्त हो इसके अत्रिक्त राष्ट पती अध्धच तथा किसी भी सदश्य को उसके दुराचार या अच्छमता के कारण भी पत से हटा सकता है हलाकि इस इस्तिती में राष्ट पती इस भी सेको उच्छतम नियालय में जाज के लिए सौफेगा यदि जाज के उपरांत उच्छतम नियालय इन आरोपों को सही पाता है तो उसकी सलापर राष्ट पती इन सदश्यों वा अध्धच को उनके पत से हटा सकता है आयोग के अधच्छवा सदश्यों के बेतन भत्तो वा अन्य सेवा सर्तों का निधारन केंद्रिय सरकार द्वारा किया जाता है परन्तु नियुक्ति के उपरांत उनमें अलापकारी परिबरतन नहीं किया जा सकता उपरुप्त सभी उपवंदों का उद्देश आयोग की कारसाली को स्वेतता, स्वधीनिता तथा निस्पच्छता प्रतान करता है आयोग के कार रिर्फ, मानव धिकारों के उलंगन की जाज करना, अथवा किसी लोग सेवा के समझ प्रस्तुत, मानव धिकार उलंगन की प्रार्थना, जिसकी वह अभेडना करता हो, उसकी जाच, श्वाप्रिणना या नियालय के आदेश से करना, नियाले में लंबित किसी मानवधिकार से संबंधित कारवाही में हस्ता छेप करना जेलो वा बंदी ग्रहों में जाकर वहां के श्थिती का अध्यान करना वा इस पारे में शिफारिस करना मानवधिकार की रच्छा हे तू बनाए गए संब्धानिक वा विधिक उपवंधों की समिच्छा करना तथा इसके प्रभावी कार्यान वेन हे तू उपायों की सिफारिस करना आतंक वाद सहित उन सभी कारणों की समिच्छा करना जिनसे माना अधिकारों का उलंगान होता हो तथा इनके बचावों की उपायों की सिफारिस करना मानव अधिकारों से संबंधित अंतरराष्टिय संधियों वा दस्तवेजों का अध्यान वा उनको प्रवासाली तरीके से लागू करने है तुँ सिफारिस करना मानव अधिकारों के छेत्र में सोध करना और इसे प्रोत्साहित करना लोगों के बीच मानुधिकारों की जानकारी फैलाना वा उनकी सुटच्छा के लिए उपलग्द उपायों के प्रति जागरुकता पैदा करना मानुधिकारों के छेत्र में कारिरत गैर सरकारी संगठनों के प्रयासों की सराहना करना ऐसे अवश्यक कार्यों को करना जो की मान अधिकारों के प्रचार के लिए अवश्यक हो आयोग की कार प्रणाली आयोग का प्रधान कार्याले दिल्ली में स्थित है तथा वह भारत में अन्य स्थानों पर भी अपने कार्याले खूल सकते हैं आयो की अपनी कार प्रणाली है तथा हुआ है यह करने के लिए अधिक्रत है आयो के पास सिविल न्याले जैसे सभी अधिकार वह सक्तियां है तथा इसका चरित्र भी न्याई है आयो केंद्र अत्वा राज सरकार से किसी भी जानकारी अत्वा रिपोर्ट की मायं कर सकता है आयो के पास मानवधिकारों के उलंगन से संबंधित शिकायतों की जाच हेतु एक स्वयमका जांस्तल है इसके अत्रिक्त आयो केंद्र अत्वा राज सरकार की किसी भी अधिकारी य अलंगंत की शुचना प्राप्ति में सहायक है, आयोग ऐसे किसी मामले की जाज के लिए अधिक्रत नहीं हैं, जिसे घडित हुए एक वर्से अधिक हो गया हो, दूसरे सब्दों में आयोग उन्हीं मामलों की जाज कर सकता है, जिन्हें घडित हुए एक वर्ष से कम समय हुआ हो आयोग जाज के दोरान या उप्रांत निम्न में से कोई भी कदम उठा सकता है यदि पीडित व्यक्ति को छति पूर्थी या नुकसान के भुखतान के लिए संबंधित सरकार या प्रधिकरण को सिफारिस कर सकता है यह दोसी लोग सेवक के विरुद बंधिकरण है तो कारवाही प्राराम करने के लिए संबंधित सरकार या प्रधिकरण को शिफारिस कर सकता है यह संबंधित सरकार या प्रदिकरण को पीडित को ततकालिक आंत्रिम सहायता प्रदान करने की सिफारिस कर सकता है आयोग इस संबंध में आवश्यक निर्देश आदेश अत्वा रिट के लिए उच्छतम अत्वा उच्छ न्याले में जा सकता है आयोग की भूमिका उक्त बिंदियों से स्पष्ट है कि आयोग का कार बस्तुता सिफारिस या सलाहकार का होता है आयोग मानवधिकार उलंगन के दोसी को दंड देने का अधिकारी नहीं होता ना ही आयोग पीडित को किसी प्रकार की सहायता जैसे आर्थिक सहायता देशकता है आयोग की सिफारिसों संबंधी सरकार अथवा अधिकारी पर वादे नहीं है परन्तु उसकी सलाह पर की गई कारवाही पर उसे आयोग के एक महीने के भीतर सुचित करना होता है इस संदर में आयोग की एक भूत पूर्व सरश्च ने यह पाया कि सरकार आयोग की सिफारिसों को पूनता नहीं नकारती है आयोग की भूंका सिफारिसे वा सलाहकारी हो सकती है तथा भी सरकार आयोग द्वरा दिये गए मामलों पर विचार करती है इस पकार यह कहना व्यर्थ होता है कि आयोग शक्ति धीन है आयोग अपने अधिकारों का बूर्ण रूप से प्रियोग करता है और कोई भी सरकार इसकी सिफारिसों को नकार नहीं सकता ससत्र वल के सदश्य द्वारा किये गए मानाधिकार उलंगन के मामलों में आयोग की भूम का शक्तियां वा नायकता सेमित होती है इस संदर्ब में आयोग केंद सरकार से रिपोर्ट प्राप्त कर अपनी सला दे सकता है केंद सरकार को तीर महिने की भीतर आयोग की सिफारिस पर की गई कारवाही के बारे में बताना होगा आयोग अपनी वार्षिक अत्वा विशेश रिपोर्ट केंद सरकार वा समबंधित राज सरकारों को भेशता है इन रिपोर्टों को समबंधित विधाईगा के समच रखा जाता है इसके साथ ही वे विवरण होता है इसके साथ ही वे भी ब्रण होते हैं जिनमें आयोग द्वारा की गई सिफारिसों पर की गई कारवाही का उल्लेख तथा ऐसे किसी सिफारिस को ना मानने के कारणों का उल्लेख किया जाता है आयोग का कार निस्पादन आयोग ने माना अधिकार संबंधी अनेक विसे हाथ में लिये है जो निम्नप्यकार है जैसे बधुआ मजदूरी की शमाप्ती, राची, आगरा और गौलियर में मानसिक अस्पतालों का संचालन आगरा इसी सरकारी सुरच्छा ग्रह जो महिलाओं के लिए है उसका संचालन भोजन का अधिकार से संबंधित मुद्दे बाल भी बाहरोक अधिनियम 1929 की समिच्छा बाल अधिकार पर अभी समय से संबंधित प्रोटोकाल सरकारी सेव को दोरा बच्चों को रोजगार में जा इसाबा मीडिया के लिए मार्ग दर्शिका महिलाओं इबं बच्चों का अवैद ब्यापार लैंगिंग संबेदी खरण के लिए नयापालिका के लिए नियम यौन परेटन इबं अवैद ब्यापार के रोख के लिए संबेदी खरण कारिक्रम मात्रत रक्ताल्पता ब्रध प्रधावन ब्रंदावन परित्याप महिलाओं का पुनर्वास, कारिस थलोपर महिला यौन उत्पीडन को रोगना, रेल गालियों में महिला यात्रों का उत्पीडन, हाथ से महला साफ करने की प्रथा का अंत, दलितों से संबंधित मामलो उन पर किये जाने वाले अत्यचार स अधिसूचित तथा घुमन्तु जनजातियों की समस्याएं विकलांग व्यक्तियों के अधिकार, स्वास्त के अधिकार से संबंधित मामले, HIV, AIDS संक्रमित व्यक्तियों के अधिकार 1999 में उडिश्ता में आये चक्रवाती तुभान से प्रभावित लोगों के लिए राहतकार 2001 के गुजरात भूकम के बाद राहत उपायों का अनुश्रवन, जीला, परिवाद, प्रधिकारण, जनसंख की नेती विकास, एबम, मानवधिकार, कानूनों की समिच्छा, आतंक बाद निवारन विधेयक 2000 सहीता, बिद्रो एबम आतंकवाद प्रभावित छेत्र में मानवधिकार संदच्छन, पुलिस द्वारा गिरपतारी में सक्ति का दूरोपयोग रोगने के लिए दिसानिर देश, राज नगर पुलिस मुख्यालों में मानवधिकार सेवा का गठ हिरासत में मौत, बलातकार या यांत्राना को रोगने के लिए उठाए गए कदम, यांत्राना के खिलाफ अभी शमय को अपनाना, देश के लिए एक शर्णार्थी कानून को बनाने पर चर्चा, पुलिस पंधी ग्रह, अभी रच्छा के अन्न केंद्रों में संदचनात्मक चुधार, मानवधिकार संबंधी कानूनों की समिच्छा, संधियों का कार्यानवय तथा अंतर्राष्टी नियमों की समिच्छा, शिच्छा प्रणाली में मानवधिकार संरच्छता एबम जागुपता को बढ़ावा देना, सैने वलो एबम, पुलिस, लोग प्रधिकारिय समाज के लिए मानोधिकार संसोधन अधिनियम 2006 पारित किया है मानोधिकार संसोधन अधिनियम 1999 में जो प्रमुख संसोधन किये गए थे वे निम्नविशय पर संबंदित थे मानोधिकार आयो के सदस्चों की शंख्या घटा कर पांसे तीन कर दी गई मानोधिकार आयो के सदस्चों की नियुक्ति के लिए योगता सर्तों में परिवर्थन किया गया मानोधिकार आयो के साथ उपलब्द, अनुसंधान, मसीनरी को मजबूत बनाना आयोग की जाच के दोरान छतिपूर्थी के अनुसंसा करने का अधिकार दे कर ससक्त बनाया गया राश्य माना दिकार सर्चन आयोग को राज सरकार को सूचित किये बिना भी बंदी ग्रह में जाने का अधिकार दिया गवाहों के साथ का अभीलेखी करन करने की प्रक्रिया को मजबूती फ्रधान की गई या स्पष्ट करना कि राश्टी मानादिकार आयोग तथा राज मानादिकार आयोग के अध्धच इन दोनों अध्धचों के सदस्टों से भिन इस्थिती रखते हैं राश्टी मानोधिकार आयोग को इस योग बनाना की वे अपने पास आई सिकायतों को संबंधित राज मानोधिकार आयोग को स्थानांतरित कर दे राश्री मानोधिकार आयोग के अध्धच सथा सदश्यों को इतना समर्थ बनाना कि वे अपने त्याग पत्र राश्पती को तथा अध्धच को संबोधित करें तथा राज मानो अधिकार के अध्धच एवं सदस अपने त्याग पत्र संबंधी राज के राजपाल को संबूधित करें या सपष्ट करना की राजपती मानो अधिकार आयोग अध्वार राज मानो अधिकार आयोग के अध्धच एवं सदस के चायन के लिए कठित चायन समिती के किसी सदश की अनुपश्थिती से चायन समिती के निर्णयों पर कोई प्रहो नहीं पड़ेगा इसकी विवस्था करना कि राश्ट्री अनसूचित चाथी आयो के अध्यच तथा राश्ट्री अनसूचित चाथी आयो के अध्यच राश्ट्री मानाधिकार आयो की सदस्य होंगे केंद्री सरकार को भविस्त के किसी अंतर राश्ट्रिय, प्रतिग्या, पत्रों तथा परंपरां को अधिसूचित करने के योग बनाना जिन पर की अधिनियम लागू हो रहा हो